तो दोस्तों एक और नया दिन, एक और नया IPO. आज है तारीख 26 सितंबर। आज ही की तारीख में एक IPO ओपन हो गया है, डिफ्यूजन इंजीनियर्स का IPO. तो इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे इस IPO का और जानेंगे कि अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो कैसे हैं आप सब लोग, उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आपको मैं एक Important Update देना चाहूँगा IPO रिव्यूज़ को लेकर। तो देखिए अभी मैंने काफ़ी चैनल्स ऐसे देखे हैं, मतलब जब अपन वीडियोस वगैरह स्क्रॉल कर रहे होते हैं या वीडियोस देख रहे होते हैं यूट्यूब पर, तो कोई सजेशंस वगैरह हमें दिखाते हैं। तो मैंने ऐसे देखे कि नए नए लोग आ गए हैं IPO रिव्यूज़ करने के अंदर। नए आए तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैंने देखा है कि उनके अगर चैनल्स अगर आप देखें तो किसी का म्यूजिक चैनल है, किसी का जो कोचिंग करवाते, कोई फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री की कोचिंग करवाते थे कोई, या कोई अदर रिलेटेड कोई टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस बनाता था, या कोई गेमिंग रिलेटेड है। तो वो क्या है कि अब सब IPOs का जो चर्चा चल रहा है, इतनी ज़्यादा बूम पर चल रहा है, रिटेल पब्लिक का इंटरेस्ट आ रहा है, तो उनके चैनल जो है मतलब पुराने कंटेंट बनाते थे, डेड हो गए हैं। 10 लाख सब्सक्राइबर, किसी के 12 लाख, किसी के 8 लाख, तो चैनल्स पे व्यूज़ नहीं आते थे जो उनका कंटेंट था, जो भी वो कोचिंग वगैरह जो भी करवाते थे। अब क्या है कि IPOs की डिमांड है और उनका सब्सक्राइबर बेस तो बना हुआ है, तब क्या है कि IPOs पे वीडियो बना रहे हैं बिना किसी नॉलेज के। तो आप संभल के रहिए बिना किसी नॉलेज के ऐसे लोगों से, क्योंकि मैंने काफ़ी नोट किया, मेरे सामने एक दो वीडियोज़ आए तो मैंने देखा सेम एज it is जैसा मैं बोल रहा हूँ, मतलब मेरा वीडियोस के अंदर जैसे मैं कहता हूँ ना कि शुरुआत के अंदर कि 20 GMP देखेंगे, फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, फिर इसके फाइनेंशियल जानेंगे। जैसे मैं कोई नेगेटिव पॉइंट्स बताता हूँ तो सेम एज it is लोग नेगेटिव पॉइंट्स बताते हैं, तो उनसे संभल के रहिए। ये क्या करते हैं कि भाई जैसा जैसा वीडियो है पूरा रीड करके या उतार के, जैसे बुक रीड कर रहे हो वैसा का वैसा रीड करते हैं बिना किसी नॉलेज के। तो इसमें क्या है कि कभी कभार फंस भी जाते हैं, तो उनसे आप संभल के रहिएगा, ठीक है। अब वो तो क्या है कि अपना चैनल चलाने के लिए क्या है कि यूट्यूब पे वीडियोस डालेंगे, पर हमको संभल के रहना है। जो अच्छे यूट्यूबर्स हैं या अच्छे कोई नॉलेज वाले पर्सन हैं उनके ज़रूर वीडियोस देखिए, वो मैं मना नहीं कर रहा हूँ। ये संभलने के लिए इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि कभी कभार काफ़ी लोगों को ऐसी चीज़ों में नुकसान हो जाता है, क्योंकि वो बिना नॉलेज के आके कुछ भी बक देंगे और कोई नया आदमी होगा तो वो तो विश्वास कर लेगा, इसीलिए ध्यान से। तो इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम और Anchor List के बारे में जानेंगे, इससे हमें थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेंस का अंदाज़ा हो पाएगा। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी क्या काम करती है, कौन से सेक्टर की कंपनी, फ्यूचर कैसा रह सकता है। फिर इसकी फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग है, और अपने जो भी पीयर कंपटीटर्स हैं उनसे महंगी वैल्यूएशंस है या सस्ती है। फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में जानेंगे। अंत में हम जानेंगे कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और करे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram WhatsApp चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, Instagram पर फॉलो करना मत भूलिएगा, और फ्री में Demat Account वगैरह खुलवाना है तो Angel One के साथ खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। सबसे पहले बात करें GMP की, तो अभी नियरली 40% के आसपास चली है, लगभग 41% के आसपास। सत्तर रुपये पर शेयर, अट्ठासी शेयर्स का लॉट है, छः हज़ार एक सौ साठ रुपये जैसा अंदाजन हमें फायदा देखने को मिल रहा है।
और लगभग होता है 41% के आसपास। देखिए GMP फिक्स पैरामीटर नहीं है, तो ये एक अंदाज़ा है और ग्रे मार्केट के अंदर क्या डिमांड चली है वो एक अंदाज़ा है। कोई फिक्स वेबसाइट्स पर ये डेटाज हैं, कोई कह रहे हैं कि इस वेबसाइट पर ये डेटा है, तो वो डेटाज अलग अलग हो सकते हैं, तो उस चीज़ का आप ध्यान में रखिएगा। फिर इसकी Anchor List के बारे में जानें तो Anchor List के द्वारा करीबन करीबन सैंतालीस करोड़ रुपए जुटाए गए हैं। Anchor List छोटी है क्योंकि इश्यू साइज भी छोटा है, ठीक है, तो कोई ज़्यादा बड़े नाम तो नहीं है, बट एक बड़ा नाम है एच डी एफ सी, उसकी दो म्यूचुअल फंड स्कीम्स है। उसके अलावा थ्री पी इंडिया और सेंट कैपिटल और क्राफ्ट इमर्जिंग, तो मतलब एक बड़ा नाम एच डी एफ सी कह सकते हैं, उसके अलावा कोई बिगेस्ट नाम नहीं है, ठीक है। तो Anchor List को मैं ख़राब तो नहीं कहूँगा क्योंकि छोटा इश्यू साइज है, ठीक है, उस हिसाब से Anchor List ठीक है, एक तो बड़ा नाम है। तो मैं 10 में से करीबन साढ़े तीन चार रेटिंग देना चाहूँगा इसको। और एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का इसका टोटल इश्यू साइज है। तो इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानें तो कंपनी 1982 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी, करीब करीब 42 साल हो गए हैं अपने ही सेक्टर के अंदर। ये कंपनी इंजीनियरिंग सेक्टर से है। एक तो ये वेल्डिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट्स वगैरह बनाती है, जिसके अंदर वेल्डिंग मशीन्स होती है, हैवी जो वेल्डिंग मशीन्स होती है वो ये मैन्युफैक्चर करती है। फिर वेल्डिंग कंज्यूमेबल, मतलब वेल्डिंग के अंदर जो भी सामान वगैरह यूज़ होते हैं, जैसे वो एक बड़ी मशीन होती है वो तो ये मैन्युफैक्चर करती है, ठीक है। उसके अलावा एक साइड में आप गन जैसा आपने देखा होगा, जिससे मतलब आगे इलेक्ट्रोड लगाते हैं फिर उसके बाद वेल्डिंग से करते हैं, तो वही इलेक्ट्रोड भी ये मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा और भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स आते हैं तो वेल्डिंग में यूज़ होते हैं, पाउडर वगैरह जो भी कोटिंग्स वो भी ये मैन्युफैक्चर करती है। फिर वियर प्लेट्स ये मैन्युफैक्चर करती है जो घिसने से बचाते हैं। कोई भी बड़ी बड़ी हैवी मशीनरी इक्विपमेंट्स होते हैं उनको जो घिसता है ना मेटल वगैरह, उसको घिसने से ये बचाता है वियर प्लेट्स, तो वो भी ये मैन्युफैक्चर करती है और उसके अंदर ये लीडिंग सप्लायर है। फिर हैवी इंजीनियरिंग इक्विपमेंट सप्लायर है, जैसे बड़ी बड़ी सीमेंट इंडस्ट्री होती है, चीनी शुगर इंडस्ट्री होती है, वहाँ पर जो ये मशीनरीज आती हैं, मशीनरीज के अंदर जो इक्विपमेंट्स आते हैं वो ये सप्लाई वगैरह करती है। उसके अलावा उनका रिपेयरिंग भी करती है, जो सीमेंट बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं, चीनी मिल्स, उसके अंदर मशीन्स लगी होती है, उनको रिपेयरिंग का भी काम करती है, सर्विसिंग का भी काम करती है। उसके अलावा पाउडर कोटिंग्स वगैरह ये मैन्युफैक्चर करती है। ये पाउडर कोटिंग्स काफ़ी जगह मेटल वगैरह के अंदर काम में आते हैं, अंदर पॉलिशिंग करने के अंदर कोटिंग वगैरह काम आती है। जैसे फर्श वगैरह के अंदर भी कोटिंग करनी पड़ी जहाँ मशीनें लगी वगैरह लगी होती है, तो ताकि वो फिसलन वगैरह ना हो तो फर्श पे भी कोटिंग करती है, एंटी स्किड कोटिंग्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें ये मैन्युफैक्चर करती है। उसके अलावा थर्मल स्प्रे पाउडर मैन्युफैक्चर करती है। तो ज़्यादातर जो इसका काम है वेल्डिंग से रिलेटेड, हैवी मशीनरी से रिलेटेड, उनके इक्विपमेंट्स और उनकी रिपेयरिंग सर्विसिंग से रिलेटेड इसके काम है। टोटल इसकी चार मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं नागपुर के आसपास महाराष्ट्र के अंदर, और 130 अभी इसके पास क्वालिफाइड इंजीनियर्स हैं, मतलब एज एन एम्प्लॉय आप कह सकते हैं। क्लाइंट की बात करें तो क्लाइंट के अंदर जो सीमेंट की बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो वाली कंपनी, शुगर मिल्स वगैरह हैं, ग्लास के प्लांट हैं, स्टील के प्लांट हैं, ऐसी कंपनीज इसकी कस्टमर्स हैं। तो उसके अंदर सीमेंट इंडस्ट्री के अंदर एसीसी है, बहुत बड़ा नाम है, अल्ट्राटेक सबसे बड़ा नाम सीमेंट इंडस्ट्री के अंदर, आदित्य बिरला ग्रुप, टाटा स्टील है, एल एन टी है, बलरामपुर चीनी है, और भी काफ़ी सारे इसके क्लाइंट्स हैं। तो क्लाइंट बेस काफ़ी अच्छा है। तो सेक्टर वाइज देखें तो सेक्टर अच्छा नज़र आ रहा है, डिमांडिंग है, मैन्युफैक्चरिंग भी है, सर्विसिंग, सेल्स, सारा काम है।
फिर इसके फाइनेंशियल्स देखें तो 2022 से 2024 तक दिए गए हैं। तो इसके एसेट्स एक सौ नब्बे करोड़ से 275 करोड़ रुपए के आसपास हुए हैं। एसेट्स के अंदर ठीक ठाक ग्रोथ देखने को मिल रही है। रेवेन्यू 208 करोड़ से दो सौ पचासी करोड़ रुपए के आसपास हुआ है। रेवेन्यू के अंदर भी ठीक ठाक ग्रोथ है। प्रॉफिट इसका हुआ है 17 करोड़ से 30.8 करोड़, लगभग 31 करोड़ रुपए के आसपास मान सकते हैं। जो प्रॉफिट मार्जिन हैं वो 8% के आसपास थे, अभी 10.8% के आसपास है। मतलब प्रॉफिट मार्जिन्स थोड़े से बड़े हैं हर साल, अच्छी बात है। नेटवर्थ इसकी बढ़ी है हर साल। अभी इसके हाथ में रिजर्व्स एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए के हैं और बोरिंग्स मतलब जो उधारी है इसके ऊपर 34 करोड़ रुपए की। तो इसका अगर एनुअल प्रॉफिट देखें और रिजर्व्स इसके हाथ में देखें तो अपना डेट पे करने की पूरी कैपेसिटी रखती है, ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं है। और डेट टू इक्विटी रेशियो है 0.18 का, जो कि ठीक नज़र आ रहा है। बाकी फ्रेश इश्यू से कोई भी डेट वगैरह पे नहीं कर रही है, अगर पे करती तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छी बात होती। फिर इसकी R O E return on equity करीबन 18% के आसपास है और पिछले मैंने 3 सालों का भी देखा है तो 15% से ऊपर इसकी आर ओ ई चल रही है, काफ़ी अच्छी बात है। R O C E return on capital employed 20.63 की, तो ये भी अच्छी है। इसका P price to earnings ratio है 15.35 का। और इसके इंडस्ट्री के जो शेयर्स हैं, एडोर वेल्डिंग है, ए आई ए इंजीनियरिंग है, हालांकि सबके काम को एक जैसा तो पूरा देख नहीं सकते, बट सिमिलर टाइप की कंपनीज है। तो ए आई ए इंजीनियर्स जैसे वियर प्लेट्स में थोड़ा आगे है और एडोर वेल्डिंग वेल्डिंग से रिलेटेड काम है, तो उनका पी है 29 से लेकर 35 का, इसका है 15 का। तो वैल्यूएशंस वाइज रीजनेबल है, बट रेवेन्यू वाइज वगैरह भी देख लेते हैं। तो Diffusion Engineers का जो रेवेन्यू है 280 करोड़ रुपए के आसपास करीब करीब, फेस वैल्यू 10 रुपए, अर्निंग्स पर शेयर है 10.94। एडोर वेल्डिंग का है फेस वैल्यू 10 रुपए, रेवेन्यू है 883 करोड़, मतलब डिफ्यूजन से 4 गुना बड़ी कंपनी है एडोर वेल्डिंग। फिर इसका पी है 29 का, अर्निंग्स पर शेयर है 46 का, मतलब डिफ्यूजन से करीबन 4 गुना ज्यादा है अर्निंग्स पर शेयर। फिर ए आई ए इंजीनियरिंग जिसका पी है 35, उसकी फेस वैल्यू है 2 रुपए पर शेयर, रेवेन्यू है अड़तालीस सौ तिरपन करोड़ रुपए का, मतलब डिफ्यूजन से 16-17 गुना बड़ी कंपनी है। और अर्निंग्स पर शेयर है 120 का, डिफ्यूजन से 12 गुना ज्यादा इसका अर्निंग्स पर शेयर है। तो देखा जाए तो Diffusion Engineers अपने Peers से काफ़ी छोटी कंपनी है, पर वैल्यूएशंस इन्होंने रीजनेबल दिए, मतलब लिस्टिंग गेंस के हिसाब से थोड़ा बहुत स्कोप छोड़ा है इन्होंने, पर इसको ईपीएस वगैरह अपना सुधारना पड़ेगा। बाकी रिटर्न ऑन नेटवर्थ तीनों की सिमिलर है, तो फाइनेंशियली स्ट्रांग है, फंडामेंटली स्ट्रांग है, वैल्यूएशंस रीजनेबल है और कुछ मामलों में इसको थोड़ा अपना और सुधार करना पड़ेगा फाइनेंशियल्स वगैरह के अंदर। फिर इस IPO की डिटेल्स के बारे में बात करें तो 26 सितंबर से लेकर 30 सितंबर के बीच में यह IPO ओपन रहेगा। फेस वैल्यू है 10 रुपए पर शेयर, प्राइस में रखा गया एक सौ उनसाठ रुपए से लेकर एक सौ अड़सठ रुपए के बीच में 88 शेयर्स का ये लॉट है। इश्यू साइज है एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का, पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है। एक तो एक ये नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाने वाली है, दूसरा जो इसकी एग्जिस्टिंग फैसिलिटी है उसके अंदर कुछ पैसा इन्वेस्ट करने वाली है, और बाकी कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पस वगैरह जो भी अपना कैपिटल रिक्वायरमेंट में पैसा काम मिलेगी। तो काफ़ी अच्छी बात है कि पूरा का पूरा फ्रेश इशू है।
रिटेल पोर्शन 35% का है। लिस्टिंग डेट है 4 अक्टूबर को, 5 अक्टूबर को मेरा बर्थडे है। तो ये हो गई पूरे IPO की डिटेल्स। अब सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस IPO में अप्लाई करें या नहीं करें, करें तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से या लॉन्ग टर्म के हिसाब से। उससे पहले आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास Demat Account नहीं है, Angel One के साथ बिल्कुल फ्री में खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए? तो देखिए, सबसे पहले GMP सही चल रही है अभी, तो डिमांड ठीक है। दूसरा सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन अभी ओवर सब्सक्राइब हो चुका है पहले ही दिन। तीसरा Anchor List, Anchor List भी ठीक है, not bad anchor list कह सकते हैं। चौथा है वैल्यूएशंस, वैल्यूएशंस भी रीजनेबल है। तो इस हिसाब से ज़्यादा रिस्क नहीं लग रहा है लिस्टिंग गेंस के हिसाब से कि भाई ये ठीक ठाक लिस्टिंग गेंस मिलना चाहिए। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स देख लेते हैं। तो पॉजिटिव्स में देखें तो इसका सेक्टर अच्छा है। सेक्टर के अगर शेयर्स देखें, ए आई इंजीनियरिंग है, डोर वेल्डिंग है, उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है मतलब पिछले पास्ट के अंदर। तो उस हिसाब से इस सेक्टर के अंदर अच्छी डिमांड है, ज़्यादा कंपटीशन अभी नहीं है और ये क्रिटिकल काम है, इतना ज़्यादा आप ईजी भी नहीं कह सकते। सेल्स भी करती है, सर्विसिंग भी करती है, फाइनेंशियली अच्छी कंपनी नज़र आ रही है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, वैल्यूएशंस भी रीजनेबल है, आर ओ ई, आर ओ सी वगैरह भी ठीक है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, ये भी अच्छी बात है। नेगेटिव्स क्या है? नेगेटिव्स में अगर देखें तो विशेष ऐसा कुछ नेगेटिव नहीं नज़र आया। एक चीज़ मुझे लगी कि Peers के मुकाबले इसका अर्निंग्स पर शेयर थोड़ा सा कम है और कंपनी अभी छोटी है, काफ़ी स्मॉल कैप आप कह सकते हैं, मतलब अपने Peers के मुकाबले बहुत छोटी कंपनी है। तो स्मॉल कैप्स में थोड़ा रिस्क तो बना ही रहता है। बाकी उसके अलावा इसकी अदर इंडस्ट्रीज़ पे डिपेंडेंसी ज़्यादा है, सीमेंट इंडस्ट्री है, उसके अलावा शुगर इंडस्ट्री वगैरह है, तो उनके अंदर डिमांड ऊपर नीचे होती है, तो इस पर भी थोड़ा इफेक्ट देखने को मिलता है। बट ये कोई मेजर नेगेटिव नहीं है। नेगेटिव्स देखें तो इतने विशेष कुछ नहीं है। ओवरऑल लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी बैलेंस्ड कंपनी नज़र आ रही है। बाकी अप्लाई करने और नहीं करने का डिसीजन नहीं है, जो भी आप डिसीजन बनाएं अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। आप लोग क्या करेंगे मुझे कमेंट करके बताइएगा कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अप्लाई करेंगे या लिस्टिंग गेंस के हिसाब से। और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपकी हेल्प हुई है, समझ में आया है कुछ कि भाई हमारी स्ट्रेटजी क्लियर हुई है, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Telegram, Instagram, फ्री में Demat Account सबके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।